हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बता हूँगा गईस के Samsung Galaxy M13 फोन में आप लोग रिसेट कैसे कर सकते हो अगर आपके पास Samsung Galaxy M13 5G फोन है और इस फोन में जो आपको रिसेट करना है अगर आपको जो Wi-Fi सेटिंग्स रिसेट करना है या Mobile Network सेटिंग्स को रिसेट करना है Bluetooth सेटिंग्स को रिसेट करना है तो कैसे आप लोग अपने इस फोन में जो इन सब को रिसेट कर सकते हो तो अगर आपके फोन में जो Bluetooth, Wi-Fi से related कुछ problem है या network problem है या आपके फोन में software से related कुछ problem है तो आपको reset करने हैं अगर नेटवोग से related problems है तो अपड़ोग इस पर click करने के रिचेत पोना से करेंगी तो हमारे सेटिंग्स होते गें Bluetooth Settings, Wi-Fi और Bluetooth से related problem है, तो इस पे क्लिक करेंगे और reset पे क्लिक कर देंगे, तो आपको जो Wi-Fi और Bluetooth Settings होता वो reset हो जाएंगे, उसके बाद Accessibility Settings में आपने कुछ जो है, चेंज किया था, तो अगर आपको आभी default करना है, तो आप लोग reset, Accessibility Settings को भी आपर से reset कर सकते हो, उसके नीचे देख सकते है, Factory Data Reset, तो इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना के रखाएगे, इस Factory Reset वाला, तो आप लोग मेरे चैनल में जाके देख सकते हो, और Factory Reset भी आप लोग कर सकते हो, तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy M13 5G Phone को आप लोग reset कर सकते हो, तो कैसा लगागा इस आप लोगों को एवीडियो, अगर वीडियो पसान आया हो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए, मिलते का लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, बाबाई,